नमस्कार दोस्तों, Divya Drishti Jyotish Bhawan में मैं पंडित Manik Bhardwaj शास्त्री आप सभी का दिल से स्वागत अभिनंदन करता हूं। आइए दोस्तों, माताओं बहनों भाइयों, आज मैं आप सभी को बताता हूं भगवान श्री कृष्णा जी के बंसी के बारे में। बांसुरी जो आजकल अनेक रंग में अनेक डिजाइन से आती है और अलग-अलग रंगों में आप किस प्रकार उसको रखने से क्या-क्या लाभ प्राप्त कर सकते हैं। घर परिवार में चल रहे क्लेश या सदस्यों के बीच मतभेद खत्म करने के लिए एक ही रंग की दो बांसुरियां घर के हॉल में रखना शुभ होता है। लंबे समय से चल रही बीमारी को खत्म करने या बीमारियों को बचने के रहने के लिए किचन में गोल्डन बांसुरी रखना अच्छा होता है। और अगली बताते हैं हम आपको, परिवार या व्यापार को नेगेटिविटी से बचाए रखने के लिए काले रंग से सजी बांसुरी घर या दुकान की छत पर टांग देना चाहिए, वास्तु दोष नहीं रहता। कठिन और अहम परीक्षा में सफलता पाने के लिए विद्यार्थी के कमरे में सफेद बांसुरी रखनी सबसे अच्छी होती है, विद्या में लाभ होता है, पढ़ाई में लाभ होगा। और नया व्यापार शुरू करने की इच्छा रखने वालों को अपने कपड़ों की अलमारी में एक लकड़ी की बांसुरी रखना चाहिए, शुभ होता है, बड़ा शुभ रहेगा। संतान प्राप्ति की इच्छा रखने वाले जोड़े को अपने बेडरूम में हरी बांसुरी रखना चाहिए, उसे इस तरह रखें कि सभी को दिखाई ना दे। अपने बिस्तर के पास या तकिए के नीचे लाल बांसुरी रखने से मन चाही साथी से विवाह के योग बनने लगते हैं, प्रेम विवाह जिसे बोलते हैं। घर के मंदिर में मोर पंख लगी बांसुरी रखने से घर परिवार के अटके जरूरी काम पूरे होने की संभावना जल्द बनने लग जाती है और पूर्ण हो जाते हैं। व्यापार में वृद्धि और धन लाभ पाने के लिए दुकान में, दुकान के गल्ले या घर की तिजोरी में चांदी की बांसुरी रखना अच्छा माना गया है। जिन लोगों को मनचाही नौकरी पाने की इच्छा हो उन्हें अपने कमरे में मेन गेट के पास पीली बांसुरी रखनी चाहिए, लाभ होगा। यहाँ रखी बांसुरी दिलाती है मनचाही नौकरी। जाने बस दस ऐसी खास टिप्स जो हम बता रहे हैं। और अगली है, अगली है इस बात को लेकर कि आप रखेंगे या ना रखेंगे वो आप पर डिपेंड है, पर कार्य बनता है। वीडियो को शेयर करें, लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करके हमसे जुड़ना ना भूलिए। धन्यवाद दोस्तों।